हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है कर्नल अमरदीप और जैसा मैंने कहा था कि जवाहर नवोदय विद्यालय का जो पूरी इन्फॉर्मेशन हम 10 जुलाई से पहले पहले आपके साथ शेयर करेंगे। आज 10 जुलाई है और मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। मैं कुछ नहीं कर रहा, जो उसका प्रोस्पेक्टस है उसमें जो जानने लायक बातें अलग अलग जगह पर भी आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी, लेकिन दो तीन चीज़ें जो व्यावहारिक चीज़ें हैं वो मैं आपको बताऊँगा, उनको आपने फॉलो करना है। तो सबसे पहले ये जो प्रोस्पेक्टस है, आप नवोदय विद्यालय की साइट पर जाएँ और वहाँ से डाउनलोड कर लें। तो आपने कुछ नहीं करना, नवोदय विद्यालय सर्च करेंगे, नवोदय विद्यालय की वेबसाइट खुल जाएगी। उसमें जाएंगे तो एडमिशन में जब जाते हैं तो ये प्रोस्पेक्टस आप डाउनलोड कर लें, इसमें सारी इंस्ट्रक्शंस लिखी हुई हैं। सबसे जो मेन इंस्ट्रक्शन है वो है दस आठ दो हज़ार तेईस से पहले पहले, यानी कि 10 अगस्त 2023 से पहले पहले आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर लेना है। ये क्लास सिक्स के लिए। क्लास नाइन्थ में भी एडमिशन होता है, उसके बारे में भी आज हम एक और वीडियो बनाएंगे, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन मैंने जब सर्च किया कल और आज तो मुझे वो क्लास नाइन्थ का रजिस्ट्रेशन वाला फॉर्म मिला नहीं। तो जो पिछले साल वाला जो इंस्ट्रक्शन था हम उसके बारे में बात करेंगे, पेपर पैटर्न के बारे में बात करेंगे और आपसे डिस्कस करेंगे कि नवोदय विद्यालय में पढ़ने के क्या फ़ायदे हैं और किस किस प्रकार से सिलेक्शन होगा, किस प्रकार से टेस्ट होगा, जो भी चीज़ें हैं वो सारी प्रोस्पेक्टस को ही मैं रीड करके आपको बताने वाला हूँ और अपना <laughs> बीच बीच में ज्ञान का तड़का भी लगाने वाला हूँ। ज्ञान मतलब जो इन्फॉर्मेशन है, ज्ञान तो किसी के पास नहीं है लेकिन इन्फॉर्मेशन बहुत सारी है। 10 अगस्त 2023 सबसे पहले देश में <clears throat> यहाँ दिया हुआ 649 नवोदय विद्यालय हैं। लगभग हर डिस्ट्रिक्ट में एक है। कई डिस्ट्रिक्ट जिनकी संख्या ज़्यादा है, जहाँ पर पॉपुलेशन ज़्यादा है, वहाँ पर एक से ज़्यादा नवोदय विद्यालय में। दो अलग अलग लोगों से मेरी बात हुई। कुछ नवोदय से पढ़े हुए लोग हैं जिन्होंने इतना उसको बढ़ा चढ़ा के इतनी तारीफ किया कि मेरा तो बिल्कुल आंखें भराई खुशी के मारे। लेकिन कुछ एक ऐसे भी नवोदय विद्यालय हैं जिनमें जिनका फीडबैक मुझे ठीक नहीं मिला। मैं नाम नहीं ले सकता, इतने सारे हैं, सिक्स फोर्टी नाइन में किस किस का नाम लेते रहिए। तो सबसे पहले सभी पेरेंट्स ने क्या काम करना है, हर नवोदय विद्यालय में एक हेल्प डेस्क है, हेल्प डेस्क आपकी इंफॉर्मेशन के लिए। तो जितना भी मैं बना लूँ, मेरी सारी नॉलेज सेकेंड हैंड है। वहां पर जो भी आपकी मदद के लिए व्यक्ति उन्होंने बिठाया है उनके पास नॉलेज फर्स्ट हैंड है। आप नवोदय विद्यालय अपने डिस्ट्रिक्ट का देख सकते हैं, आप अपनी डिस्ट्रिक्ट का ही देखें। <clears throat> अगर बाहर वाला कोई देखते हैं वहां आपका बच्चा नहीं जा सकता। जो फौजी बंधु हैं हमारे, उनके लिए बुरी खबर यह है कि अगर आपका बच्चा उसी डिस्ट्रिक्ट में नहीं रह रहा है जहाँ के आप रहने वाले हैं, वो नवोदय विद्यालय में एडमिशन नहीं ले सकता, ना शहरी के लिए क्षेत्र में ना ग्रामीण क्षेत्र के लिए। तो बहुत सारे इसमें घुंडियाँ भी है, बहुत सारे पेच हैं, उनको समझना जरूरी है। अच्छी बात क्या है कि लड़कियों के लिए, शेड्यूल का, शेड्यूल ट्राइब के लिए, दिव्यांग जो जन हैं उनके लिए पूरा छठी से लेकर बारहवीं तक कोई भी फीस नहीं है, जिसमें रहना, खाना, कपड़े लत्ते, पढ़ाई सब कुछ शामिल है। और इनका जो पढ़ाई का स्टैंडर्ड है बहुत अच्छा है, बाकी पब्लिक स्कूल्स के कंपैरिजन में बहुत बढ़िया ये कर रहे हैं। उसका कारण आप देखेंगे अगर आप सर्च करेंगे इंटरनेट पर, तो आपने आईआईटी का जो जेई एग्ज़ाम होता है और दूसरा जो नीट एग्ज़ाम होता है मेडिकल कॉलेज एंट्रेंस का, उसमें आप नवोदय विद्यालय का सर्च करिए, 2023 का रिजल्ट सर्च करिए, जो नंबर है वो माइंड बॉगलिंग है। कई हज़ार बच्चे हैं जिन्होंने वो एग्ज़ाम अच्छे रैंक्स के साथ क्लियर किया। तो बड़ा दिल को सुकून मिलता है कि इस प्रकार हमारा देश जो है, हमारी सरकारें जो हैं, वो इन सब स्कीमों पे अपना एफर्ट लगाए हुए। और मुझे <clears throat> बहुत लेट पता लगा लाइफ में नवोदय विद्यालय के बारे में, लेकिन अब जब पता लग गया तो उस इन्फॉर्मेशन पे मैं बैठना नहीं चाहता, मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। थोड़ा मैं टेक्नोलॉजिकली चैलेंज हूँ तो आप बुरा मत मानिएगा, <laughs> एक उंगली से इसको बताया डायरेक्टर साहब ने कैसे करना है। ये जो भी नवोदय विद्यालय का जो एंट्रेंस है, admissions in JNVs are made through Jawahar Navodaya Vidyalaya selection test, इसको jnvst बोलते हैं। टू क्लास सिक्स, क्लास सिक्स में जवाहर नवोदय विद्यालय जो सिलेक्शन टेस्ट है वो होगा। The medium of instruction is mother tongue और रीजनल लैंग्वेज। ये भी जानने वाली बहुत अच्छी बात है कि जब आठवीं तक बच्चा अपनी मदर टंग या रीजनल लैंग्वेज, अगर आप कर्नाटका में तो कन्नड़ में पढ़ाई हो रही है, अगर आप यूपी में तो हिंदी में पढ़ाई हो रही है, अगर आप किसी और प्रदेश में तो वहाँ की जो रीजनल लैंग्वेज है आठवीं तक वहाँ पढ़ाया जाता है। उसके बाद इंग्लिश और मैथ्स के लिए और science and Hindi for social science, वो इंग्लिश पढ़ाते हैं, मैथ्स और साइंस इंग्लिश में पढ़ाएंगे और हिंदी में पढ़ाते हैं सोशल साइंस, और हिंदी का जो सब्जेक्ट है वो हिंदी। तो तीन भाषाओं में बच्चा तैयारी करता है स्कूल की, बहुत अच्छा है। उसके बाद while education school is free including boarding, lodging, uniform, text book, पूरी स्कूल फ्री है। रहना खाना, बोर्डिंग होता है रहना और लॉजिंग खाना है, यूनिफॉर्म है, टेक्स्ट बुक है और पढ़ाई भी है। छः सौ रुपये पर मंथ कलेक्ट किए जाते हैं नाइन्थ के बाद। आठवीं तक तो बिल्कुल किसी से भी कोई भी पैसा ले जाता है। नौवीं से लेकर बारहवीं तक विद्यालय विकास निधि में छः सौ रुपया बच्चे ने जमा करना है, लेकिन उसमें भी S C S T category, दिव्यांग students and all girl students and students whose family income is below poverty line, उनके लिए कोई भी पैसा नहीं देना, जीरो पैसे हैं। और जो सरकारी व्यक्ति हैं उनके लिए जो है in respect of wards of government employees other than exempt category, student of six to eight all S C S T girl student छोड़ दिया जाए, बाकियों से पंद्रह सौ रुपये प्रति माह चार्ज किया जाता है, या चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस जो भी चार्ज किया जाता है which ever is less, तो वो आपका उतना ही पैसा चार्ज कर रहे हैं, लेकिन किसी भी हालत में विद्यालय विकास निधि छः सौ रुपये से कम नहीं होगी। इस स्कीम का ऑब्जेक्टिव क्या है? Good quality modern education provide करना, to ensure student attain a reasonable level of competence in three languages, to promote national integration through migration of students from Hindi to non Hindi speaking states and vice versa. इसमें क्लास नाइन्थ में एक साल के लिए आपके बच्चे को आपके विद्यालय से निकाल के ऐसे स्टेट में भेजा जाएगा जहाँ हिंदी प्राइमरी भाषा नहीं है और अब नॉन हिंदी स्पीकिंग स्टेट्स हैं तो आपके बच्चे को हिंदी स्पीकिंग स्टेट में भेजा जाता है कंपलसरीली। आप मना नहीं कर सकते, अगर आप मना करेंगे तो आपके बच्चे को विद्यालय से बाहर निकाल दिया जाएगा। To serve in each district as focal point for improvement in quality of schools education generated to sharing of experience and facility. तो बहुत अच्छी स्कीम है। अब यहाँ दिया according to Navodaya Vidyalaya scheme the Jawahar one Jawahar Navodaya Vidyalaya is to be set in each district.
In a phased manner. At present 649 Vidyalayas are functional in 27 states and 8 union territories. मुझे लगा है कि अगर सरकार की जो सबसे बड़ी स्कीम है एजुकेशन को लेके वो शायद यही है। छठी में अगर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स 80 बच्चे लेते हैं ये हर साल में क्लास सिक्स में, तो 52,000 के करीब स्टूडेंट्स का इंटेक होता है। लेकिन जब हम नाइन्थ की एडमिशन की बात करेंगे, वो मुझे हैरानी हुई, कई स्कूलों में पचास पचपन सीट्स भी खाली हैं नौवीं के लिए, तो वो उनमें बच्चों ने सिक्स में एडमिशन नहीं लिया तभी वो सीट्स खाली रह गई हैं। तो मैं अपील करना चाहता हूँ जो जो भी एलिजिबल हैं पक्का इस स्कीम के लिए, अगर आपका बच्चा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मीट भी नहीं करता तब भी मैं कह रहा हूँ टेस्ट तो पक्का दिलाए, बाद में उसको रिजेक्ट होने, कोई चिंता नहीं। अब वो कह रहे हैं आंध्र प्रदेश में तेरह प्लस दो हैं, <clears throat> अरुणाचल प्रदेश में सत्रह हैं, असम में छब्बीस प्लस एक है। एक मतलब जहाँ ज़्यादा वो है वो एक्स्ट्रा दिया हुआ है। बिहार में थर्टी नाइन नवोदय हैं, चंडीगढ़ में एक है, छत्तीसगढ़ में अट्ठाईस है, दादरा नगर हवेली में भी तीन है, दिल्ली में दो हैं, गोवा में दो हैं, गुजरात में तैंतीस है, हरियाणा में इक्कीस है, हिमाचल प्रदेश में बारह है। आप ये सारा पढ़िएगा तो टोटल सिक्स फोर्टी नाइन बनता है। और आबादी के हिसाब से देखा जाए उत्तर प्रदेश में छिहत्तर नवोदय विद्यालय हैं, सेवेंटी सिक्स। और सबसे अच्छी बातें इनकी क्या क्या हैं वो भी आप देखिएगा। Additional J N Vs are sanction district having large concentration S C S T population, जहाँ पर भी शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब की पॉपुलेशन ज़्यादा है वहाँ पर एडिशनल नवोदय विद्यालय गए, यहाँ पर जिनके सामने दो स्टार लगे हुए हैं। जब आप ये मैनुअल डाउनलोड करेंगे आपको सारा समझ आ जाएगा। अब क्या है, a maximum of 80 students only are admitted in class six. तो क्लास सिक्स में केवल 80 स्टूडेंट्स ही हर साल लिए जाते हैं, जो कि सिलेक्शन टेस्ट है, subject to availability of suitable candidate. लेकिन अगर आप पास नहीं है, मिनिमम मार्क्स नहीं लिया तो वो छोड़े वैकेंसी बच जाएगी। द समिति रिजर्व, इनकी जो नवोदय विद्यालय की जो समिति है वो उनके ऊपर पूरा राइट है, किसको सेलेक्ट करेंगे किसको नहीं करेंगे, तो उनका वो है। और अगर एडिक्वेट एकोमोडेशन अवेलेबल है तो। अब यह सिलेक्शन टेस्ट 2024 ये दो हिस्सों में होने वाला है। <clears throat> अब ये सारी जानकारी इंटरनेट पर है, मैं भी इंटरनेट से डाउनलोड करके आपको बता रहा हूँ, आप ये खुद भी पा सकते हैं। सैटरडे चार नवंबर को साढ़े ग्यारह बजे टेस्ट होगा। किस किस स्टेट में? Jammu Kashmir except Jammu one, Jammu two, Samba and Udhampur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Sikkim and districts of Dibang Valley and in district of Dibang Valley and Tawang और Arunachal Pradesh, in the district of Chamba, Kinnaur, Mandi, Sirmaur, Kullu, Lahaul and Spiti, Shimla of Himachal Pradesh, in district of Darjeeling of West Bengal, Leh and Kargil district of UT of Ladakh. तो ये यहाँ पर होगा। इन इन स्टेट्स में कब होगा एग्जाम? चार नवंबर को। तो इन स्टेट्स के जो बच्चे हैं उनके पास रह गया <laughs> अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, जो कि तीन ही महीने में। लेकिन अगर आप इसका पेपर का पैटर्न देखेंगे, बच्चा अगर एक महीने में दिल लगा के पढ़ लेगा तो वो एग्जाम को क्लियर कर सकता है। अगला एग्जाम जो सेकंड फेज का होगा बचे हुए उसमें 20 जनवरी दो हज़ार चौबीस को एग्ज़ाम उसका एक पार्ट जो पहला हिस्सा है इस साल होगा, बाकी जो बचे हुए जो जगह थी जिनके नाम नहीं लिए गए वहाँ पर अगले साल बीस जनवरी को होगा। तो अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर और जनवरी के पंद्रह दिन लगा लो, तो <clears throat> पाँच सवा पाँच महीने का समय बचता है इन बच्चों के पास तैयारी करने के लिए, तो पक्का अपना तैयारी करें। Last date to submit online application is दस अगस्त दो हज़ार तेईस, ये बता दिए। प्रोसीजर टू रजिस्टर फॉर, यहाँ रजिस्टर दिया हुआ है, यहाँ दिया है Navodaya at G O V dot in, यहाँ वेबसाइट दिया, अगर इसको मैं क्लिक करूंगा वो वेबसाइट खुल जाएगी। भाई यहाँ पर भी ये पीडीएफ का ये फायदा है, देखिए वेबसाइट खुल गई। तो जब इतनी सुविधाएं आपको सरकार ने दी हैं तो आप इन सुविधाओं का क्यों नहीं वो लगाते। Click here to submit online application form for Jawahar Navodaya Vidyalaya, ये आ गया जी ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, यहाँ करें। और ये रजिस्ट्रेशन का जो मैंने बताया था ना कहाँ से डाउनलोड करना है वो ये रहा। Click here to print registration form. एक स्कूल के प्रिंसिपल साहब ने जो देना है रजिस्ट्रेशन फॉर्म, ये प्रिंट करके आपने इसमें बच्चे की फ़ोटो लगानी है, पूरा भर के देंगे, ये भी मैं करके दिखाऊंगा। लेकिन ये जो मैं प्रोस्पेक्टस पढ़ रहा था, ये रहा ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, इस प्रकार से भरा जाएगा। यहाँ पर आपको दिया है format of study certificate to be uploaded. यहाँ पर कौन कौन सा सब चीज़ सरकार ने काम करी हुई है, लेकिन अगर आप उसको करना ही नहीं चाहते तो क्या कर सकते हैं। अब यहाँ पूछा है candidate has already pass study class fifth prior to session, please select. इसका आंसर नो होना चाहिए, नो। <clears throat> अगर आपका बच्चा पहले ही क्लास पाँच पार कर चुका है वो नहीं बैठ सकता। इसमें देखने वाली बात यह है कि क्लास फिफ्थ में पढ़ रहा होना चाहिए बच्चा इस समय, तभी वो करेगा। तो यहाँ पर आंसर नो दिया जाएगा। जैसे आप यस करेंगे कुछ का कुछ हो जाएगा। हैज कैंडिडेट अपीयर, वो पहले अपीयर हो चुका, अगर इसका एग्जाम जो छठी में एक ही बार दे सकता है लाइफ में, इसका भी आंसर क्या होगा? नो होगा। Have you read the prospectus, अब ये आ गया प्रोस्पेक्टस। जैसे आप प्रोस्पेक्टस वो खुल गया। मैंने कहा था आप अपने इसका फाइनल प्रोस्पेक्टस बिल्कुल एक क्लिक किया, उसको डाउनलोड करें, प्रिंट कर लें, अट्ठाईस उनतीस पन्ने पूरा पढ़ लीजिए। अब इसको प्रोस्पेक्टस आपने पढ़ा है तो इसका आंसर यस करना है, <laughs> मैंने पढ़ लिया, चाहे पढ़ा नहीं भी होगा। क्लियर? अब ये है whether your district of residence and class fifth study is the same, इसका भी आंसर यस है। अगर आपने पांचवी की पढ़ाई वहां नहीं करी है जहां के नवोदय के लिए आप अप्लाई करना है तो आपका बच्चा एलिजिबल नहीं है, तो इसका भी आंसर यस है। इस वीडियो को तीन चार बारी दोबारा से देख लेना इस हिस्से को, ताकि आपको पता लगे कहाँ क्या भरना है। Is the certificate signed by the headmaster of the school. आप जो स्टडी सर्टिफिकेट है उसका फॉर्मेट ये रहा, ये रहा, क्लिक here to download, ये स्टडी सर्टिफिकेट है। यहाँ पर आपके सर मैडम जो भी बच्चा है उसकी फोटो लगेगी। Certified that the information given below is correct in respect of so and so, बच्चे का नाम आएगा, name of student who studying in class fifth, ये स्कूल के हेडमास्टर साहब ने साइन करना है।
ये आप देख लीजिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है। तो वो पांचवी क्लास में पढ़ रहा होना चाहिए बच्चा, लिख के देना। Name of the school and interested to apply for Jawahar Navodaya Vidyalaya test 2024, name of candidate in block letters, यहाँ ब्लॉक लेटर कैपिटल में नाम लिख देना, लिखा हुआ सब। Father's name in block letter, ये तो प्रिंसिपल साहब कर रहे हैं तो उनको पता ही होगा। माता जी का नाम ब्लॉक लेटर्स में। Name of the guardian and relationship, even अगर किसी भी कारण से अभिभावक का नाम भी देना पड़ेगा तो यहाँ लिख दीजिए, और उसका रिलेशनशिप मामा चाचा अंकल जो भी है। Date of birth D D M M Y Y Y Y करना है, और वर्ड्स में भी लिख देना है कि भाई हमारा बच्चा इतने जनवरी इतने सितंबर को पैदा हुआ। <clears throat> जेंडर में तीन दे दिया, आजकल तीन जेंडर का रिवाज चल पड़ा है, बॉय गर्ल एंड ट्रांसजेंडर आगे जैसे भी है। General OBC SC and ST चार ही कैटेगरीज हैं, डिफेंस है ना ईडब्ल्यू है, बाकी कुछ नहीं है। तो कैटेगरी में इसमें आपका सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है, आपके पास प्रमाण पत्र होना चाहिए कि हम इस कैटेगरी में बिलोंग करते हैं। अगर यहाँ लिख दिया आपने, अगर आपके पास प्रमाण पत्र नहीं है चुपचाप जनरल लिख दीजिए। ओबीसी स्टेट नहीं, ओबीसी सेंट्रल लिस्ट में होना चाहिए, और ओबीसी का जो भी नॉन क्रीमी लेयर वाला कहानी भी आपके पास क्लियर होना चाहिए। अगर आपका जो बच्चा है किसी भी प्रकार का दिव्यांग डिसेबिलिटी से हुआ है, फिजिकल है, विजिबल है, हियरिंग है और परसेंटेज डिसेबिलिटी डॉक्टर साहब बताएंगे, आपको अस्पताल से लेना पड़ेगा। और एक चीज और ध्यान रखनी है, बच्चे का जो आधार नंबर है मैंडेटरी है। जिस बच्चे का आधार नंबर नहीं है वो नवोदय विद्यालय में जाने के लिए एलिजिबल नहीं है, तो आप बनवा लीजिए 10 अगस्त से पहले आधार भी। आज अगर ये वीडियो देखते ही आप सीधा आधार के सेंटर पे भाग जाएंगे तो वो अगले 3-4 दिन में आधार बन के आ जाएगा, उसका ई आधार आ जाएगा, नंबर तो आ ही जाएगा। फिर यहाँ पर आपका पता है, आपकी <clears throat> एनुअल इनकम है, पूरी वार्षिक आय कितनी है, नेशनलिटी सबने इंडियन लिखना है, रिलीजन आपने लिख देना है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई जो भी आपके रिलीजन है वो लिखिए। Identification mark of the candidate, उसके शरीर पर जो भी पहचान का चिन्ह है वो देखिएगा। अब ये है सबसे खतरनाक, क्लास थर्ड फोर्थ एंड फिफ्थ कहाँ पढ़ा है वो जानकारी इस फॉर्म में भरना बहुत ज़रूरी है। अगर आप रूरल के लिए करना चाहते हैं, ग्रामीण क्षेत्र के लिए करना चाहते हैं, तीसरी चौथी पांचवी उसी डिस्ट्रिक्ट में पढ़ा होना, रूरल विद्यालय में पढ़ा होना ज़रूरी है। अगर बच्चा एक भी दिन बाहर गया वो अर्बन कैंडिडेट माना जाएगा, लिखा जाएगा क्या I certified that schools in which my ward studied studying is recognise school, और गवर्नमेंट का रिकॉग्नाइज स्कूल होना चाहिए। ये नहीं कि किसी भी आंटी जी अंकल ने घर के पास स्कूल खोला, आपका बच्चा वहाँ पढ़ रहा है और आप नवोदय में उसको डालने के लिए पहुँच गए। ये सरकार ने शर्तें रखी। जिनके बच्चे छोटे हैं, अगर आप अभी तक आप लोगों ने डिसीजन नहीं लिया तो ले लीजिए। फिर यहाँ month and year of passing, month and year of joining, कब वो स्कूल में आया, क्लास थर्ड में, फोर्थ में, फिफ्थ में, ये सारा आएगा। Name of the district, name of the state लिखना है। तो जो फौजी व्यक्ति हैं, जो ट्रांसफरेबल जॉब वाले हैं, अगर वो नवोदय स्कीम का लाभ उठाना चाहते हैं, एक गुरु मंत्र है, अपने बच्चे को अपनी डिस्ट्रिक्ट के स्कूल में डाल दीजिए क्लास फोर्थ में, कम से कम क्लास फोर्थ और फिफ्थ ही पढ़ ले।
हो सकता है कि अगर ये थर्ड फोर्थ फिफ्थ तीनों उसी इलाके में पढ़ लेगा तो बहुत ही आसान हो जाएगा। तब आप अगर ग्रामीण क्षेत्र के हैं तो उसका लाभ उठा सकते हैं। लेकिन आजकल क्या है, ग्रामीण क्षेत्र में स्कूलों की जो रेपुटेशन है अच्छी नहीं है, उसके लिए <laughs> कारण के लिए हम सब जिम्मेदार हैं इकट्ठे तौर पर, तो उसका मैं कुछ नहीं कर सकता। लेकिन अर्बन वैकेंसी के लिए भी अगर आप चाहते हैं डिस्ट्रिक्ट तो वही होना चाहिए। तो अगर आप देहरादून के रहने वाले हैं, आपने बच्चे को देहरादून में क्लास फिफ्थ में कम से कम पढ़ाना है, पूरा एक साल, पूरा एक साल होना चाहिए वहाँ पढ़ा हुआ, तब जाके बात बनती है। तो ये थोड़ा सा इसलिए मैंने कहा सेफ खेलते हुए क्लास फोर्थ में डाल दीजिए। बड़ी बड़ी तगड़ी स्कीम है, इसके कुछ पिटफॉल्स भी हैं, वो भी बताऊंगा क्या है कि क्या इतना आसान पेपर है, सारे बच्चे सौ में से सौ नंबर ले रहे हैं और ग्रामीण क्षेत्र में 75% सीटें रिजर्व्ड हैं, तो फ़ायदा है कि हम ग्रामीण क्षेत्र के उसके लिए अप्लाई करें। उसमें सरकार ने शर्त रखी है कि कम से कम तीन साल ग्रामीण क्षेत्र के स्कूल में बच्चा पढ़ा होना चाहिए। तो सबसे पहले ग्रामीण क्षेत्र का स्कूल, जिनके बच्चे पहली दूसरी में गए हैं और वो ग्रामीण क्षेत्र का लाभ उठाना चाहते हैं, सबसे पहले तो आप उसी ग्रामीण क्षेत्र के रेजिडेंट होने चाहिए। आप अपनी ही डिस्ट्रिक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। ये बड़ा, बहुत सारी घुंडियाँ मैंने कहा था, काफ़ी सारी हैं। यहाँ पर signature of the candidate, candidate का नाम लिखिए, signature of the parent and signature of headmaster with seal. है, कष्ट है, लेकिन ये करना, फॉर्म भरना बहुत ज़रूरी है, मैंने बता दिया आपको। अब हम यहाँ थे, नो यस यस भर दिया हमने। अब यहाँ पर whether the candidate has been promoted from class fifth admitted thirty first July twenty twenty three से पहले, इकतीस जुलाई 2023 से पहले बच्चा पांचवी में आ जाना चाहिए, ये भी मैंडेटरी है। तो इसका भी आंसर क्या होगा? Yes. Do you have Aadhaar card number? इसका आंसर तो नो हो ही नहीं सकता, यस। अब जब आधार कर दिया है तो यहां पर if the candidate applying for JNV district Yanam and Mahe of Puducherry may apply through alternate mode of registration through residence certificate. केवल दो जगह का उसमें यहाँ लिखा हुआ है, बाकी आपने आधार नंबर डालना है, तभी आप अगली स्टेज पर जा सकते हैं। और ये जब आप भरेंगे, यहाँ पर साइड में लिखा है, ये स्टडी सर्टिफिकेट डालना है आपने। उसके बाद instruction for the candidate, the process of submission of online application involves only single stage, एक ही बार में पूरा फॉर्म भरा जाएगा। The reservation of OBC candidate shall be implemented as per central list. OBC जो सेंट्रल लिस्ट में है उन्हीं का नाम आएगा। OBC candidates not included in central list should apply as general candidate, लिख दिया उन्होंने। Keep the following scan copies ready before start filling the application form in JPG format only. तो जेपीजी फॉर्मेट में कैंडिडेट का सिग्नेचर एक आपने साइन करके उसकी फोटो खींच के रख लेनी है, दस से सौ के बी के बीच में होना चाहिए। पेरेंट के signature, signature should be ten to hundred K B. Candidate की photo size of the image should be between ten and hundred K B. किसी के पास जाएंगे मेरे को नहीं आता, लेकिन कोई और कर सकता है। Certificate sign by parent and candidate verified by headmaster. वो जो सर्टिफिकेट मैंने दिखाया ये पूरा भर के रेडी होना चाहिए, ये वाला, ये हेडमास्टर हेडमास्टर साहब की साइन में, क्योंकि सिंगल स्टेज में ही आपका एडमिशन होगा। Residence certificate of parent issued by competent government authority if candidate does not possess Aadhaar number. अगर आपका बच्चे का भी आधार नंबर है तो आपके पेरेंट का रेजिडेंस सर्टिफिकेट होना चाहिए। For further details please read the prospectus. आवश्यक सूचनाएं, यही सारा कुछ हिंदी में भी दिया गया है। बहुत सारी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें नहीं यहाँ पर दिया है। डाउनलोडिंग ऑफ एडमिट कार्ड आप बाद में बताया जाएगा। Date of exam will be communicated later, declaration of result will be communicated communicated later. एक बारी आपका बच्चा एग्जाम दे सकता है, अगर आपने दोबारा एग्जाम भरा तो फिर आपके बच्चे का उम्मीदवारी खारिज कर दी जाएगी। ये सब चीज़ें भी आपने ध्यान रखना है। हम वापस चलते हैं जहां पर हम गए थे। ये आ गया वापस प्रोस्पेक्टस जो मैं पढ़ के आपको सुना रहा हूं। आज पूरी कहानी कथा चल रही है और <laughs> मुझे लग रहा है कि आपको भी इंटरेस्ट आ रहा होगा। तो बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ है और इतना फ़ायदा है इस स्कीम का। मैं चाहता हूँ इस स्कीम का लाभ आप थोड़ा सा उठाएं। और डेट बता दी, फॉर्म कैसे भरना है बता दिया। इनकेस कैंडिडेट एनआईओ जो ओपन स्कूल से पढ़ रहे हैं उसके बारे में फिर कभी बात करेंगे, अभी हम जो रेगुलर स्कूल वाले हैं उनकी बात कर रहे हैं। और ये मैंने कहा डेटा जो है बिल्कुल सही आना चाहिए। यहाँ आ जाता हूँ मैं। Issue of admit card, admit card will be made available. जो भी डेट डिसाइड किया गया उसके हिसाब से एडमिट कार्ड मिल जाएंगे। रिजल्ट ऑफ सिलेक्शन टेस्ट वो 24 का जो है एक्सपेक्टेड हुए अनाउंसमेंट, मार्च अप्रैल में इसका रिजल्ट आएगा। Candidate can get result from application portal, the result will also be displayed on the offices concern. अब ये रिजल्ट कहाँ है जिनका आ चुका है? जवाहर नवोदय विद्यालय जो आपका डिस्ट्रिक्ट है वहाँ रिजल्ट आ चुका है कि भाई ये बच्चे सेलेक्ट हो गए। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर के पास है, डीएम के ऑफिस में रिजल्ट आपको अवेलेबल होगा। <clears throat> Deputy commissioner Navodaya Vidyalaya Samiti of the region, website of Navodaya Vidyalaya Samiti ये दिया हुआ है। The principal Jawahar Navodaya Vidyalaya will inform provisionally. जो बच्चे टेम्परेरी तौर पर सेलेक्ट होते हैं उनके पास एसएमएस जाएगा रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर, एंड एक स्पीड पोस्ट आएगा आपके पास, चिट्ठी भी आएगी। NVS release only two wait list against vacancies which may arise due to unwillingness non submission. तो इसकी दो वेटिंग लिस्ट होती हैं। इन सब के बारे में आप मेरे से ज़्यादा जानकारी प्राप्त करते हैं। लेकिन किसी भी हालत में 31 दिसंबर 2024 से पहले पहले पूरा का इनका जो एडमिशन प्रोसेस है खत्म हो जाएगा, उसके बाद नहीं होगा। अब सिलेक्शन एंड एडमिशन है, प्रोविजनल सिलेक्शन, <clears throat> ये सारी चीज़ें दी हुई हैं। आपने पिछले स्कूल से टीसी तब लेना है जब आपका यहां पर सिलेक्शन कंफर्म हो गया। कई लोग होंगे जिनके डॉक्यूमेंट गलत पाए जाएंगे, कई लोग हैं जिनका कोई डॉक्यूमेंट में किसी सर्टिफिकेट में गड़बड़ हो गई, तो वो कह रहे हैं भाई candidates are advised to apply for TC from parent school only after the verification of document and confirmation of admission. तो आपका जब एडमिशन कंफर्म हो जाएगा तभी आपने पिछले स्कूल को छोड़ना है। In case of any dispute वगैरह सारा लिखा हुआ है, लीगल लैंग्वेज है, बड़ा सारा है।
अब हम चलते हैं इसकी जो एलिजिबिलिटी है उसकी तरफ। ये है सबसे main, who is eligible. Admission of candidate to class 6 in JNV is district specific. आप अपनी डिस्ट्रिक्ट में ही अप्लाई कर सकते हैं। आप डिस्ट्रिक्ट ए में रह के डिस्ट्रिक्ट बी के स्कूल के लिए अप्लाई नहीं कर सकते, ये ध्यान रखना है। Only the bonafide resident candidate from the district concern, केवल वही है। इसलिए कहा था जो फौजी व्यक्ति हैं जिनके बच्चे बाहर किसी दूसरे स्कूल में पढ़ रहे हैं, सेनाओं के जो बच्चे हैं या बीएसएफ के हैं या पुलिस के हैं या ऐसे सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस के हैं कि माता पिता किसी और डिस्ट्रिक्ट में रह रहे हैं, वो बच्चे अप्लाई नहीं कर सकते। आपके बच्चे को कम से कम एक साल अपनी डिस्ट्रिक्ट में पढ़ना है, इसीलिए मैंने आपको घुंडी बताई थी कि इस प्रकार से काम करना है। दूसरा है कि जिस डिस्ट्रिक्ट में आप रह रहे हैं, मान लीजिए उसके बाद में दो टुकड़े हो गए, दो डिस्ट्रिक्ट बन गए, अगर जब तक उसमें नया नवोदय नहीं आ जाता है तब तक नई वाली जो बनी है डिस्ट्रिक्ट उसके भी बच्चे उसी के लिए अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। एक चीज़ ध्यान रखनी, candidate has to reside in the district where he she he she is seeking admission in the जो in the JNV located in the same district. आपको उसी डिस्ट्रिक्ट में रहना जरूरी है। बोनाफाइड रेसिडेंस सर्टिफिकेट, आपका जो स्थायी निवास प्रमाण पत्र है पेरेंट का, वो जरूरी पड़ेगा आपका डॉक्यूमेंटेशन वेरिफिकेशन स्टेज पे। बहुत बच्चे हैं ये जो कागज पूरे नहीं होने करके नंबर अच्छे लाने करके भी रिजेक्ट हो जाते हैं, इसलिए वेटिंग लिस्ट 1 वेटिंग लिस्ट 2 आता है उनका। Candidate has to study class fifth in any of the government और government recognise school in the same district during 23-24। ये सबसे इसको रेड में होना चाहिए था कि पांचवी क्लास आपने उसी डिस्ट्रिक्ट के स्कूल में पढ़ना आवश्यक है। Candidates who have passed class fifth before the session of 23-24 और repeated candidates are not allowed. ध्यान रखिएगा, आपका बच्चा एक बार ही नवोदय का क्लास 6 का एग्जाम दे दे, आपका एज क्राइटेरिया मीट भी करते हैं उससे भी छोड़ दीजिए। एनवीएस आपको एक्सेप्ट नहीं करेगा, आपका रिपीटर कैंडिडेट्स है उनका बिल्कुल ब्लैक लिस्ट करके निकाल देंगे आप। अब आता है मेन चीज, 1 मई 2012 से लेकर 31 जुलाई 2014 के बीच में आपके बच्चे का डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए। 1 मई 2012 से लेकर 31/7/2014 दोनों दिन इंक्लूडेड है। मान लीजिए आपका बच्चा 1 मई को पैदा हुआ वो भी कर सकता है और 31 जुलाई को पैदा हुआ है वो भी कर सकता है, लेकिन अगर 1 अगस्त 2014 को हुआ तो एलिजिबल नहीं है। अगर वो, अ, अप्रैल 30 वाला है 2012 का तो एलिजिबल नहीं है। एक दिन एक घंटे का भी वो चीज़ें नहीं मान्य होता है। The provisionally selected candidate has to produce the copy of birth certificate issued by government authority at the time of admission. तो आपने इसका बर्थ सर्टिफिकेट भी टाइम ऑफ एडमिशन के पास, अ, के समय जमा करना है, दिखाना है। ये ऑल कैटेगरीज <clears throat> S C S T सभी लोग अगर डाउटफुल हैं, ओवर एज हैं, फिर आपका मेडिकल होगा, डॉक्टर साहब बताएगा भाई साहब ये बच्चा लग तो रहा है 17 साल का लेकिन बता रहे हैं इसको 10 साल का, तो डॉक्टर की जो बात है वो मान्य होगी। The decision of the medical board will be treated as final. इसके बाद आप कोर्ट नहीं जा सकते।
अब वो कह रहे हैं must be studying in class fifth for the whole academic session of 23-24, ये भी ध्यान देना है। ये नहीं कि आपने मेरा वीडियो देखा, बच्चे को तब निकाल के स्कूल ए से स्कूल बी में डाल दिया। वो कह रहे हैं पूरा 2023-24 का सेशन पूरा का पूरा एक साल उसी डिस्ट्रिक्ट में गवर्नमेंट या गवर्नमेंट एडेड और अदर रिकॉग्नाइज स्कूल्स और बी सर्टिफिकेट कॉम्पिटेंसी को ऑफ एनआईओएस के बारे में अभी बात नहीं कर रहे। तो ये सब चीज़ें आपने ध्यान रखनी है कि बच्चे का पूरा एक साल का क्लास फिफ्थ पढ़ा होना चाहिए। A candidate seeking admission to class 6 must have studied and class, class third, fourth and fifth. ये दूसरी गुंडी है। कई हैं बिल्कुल अभिमन्यु टाइप के लोग हैं कि हम स्कूल जाने की जरूरत नहीं, हम सब कुछ माँ के पेट से सीखे हैं, ऐसा नहीं चलेगा। गवर्नमेंट कह रही है कि भाई तीसरी में भी पढ़ा होना चाहिए, चौथी में पढ़ा होना चाहिए रेगुलर स्कूल में, और पूरा पूरा साल पढ़ा होना चाहिए, ये ध्यान रखना आपने। तो ये चीज़ें अगर आपका बच्चा मीट नहीं करता है, बड़ा कष्ट हो जाएगा। और मैंने बताया नवोदय विद्यालय में पढ़ाने के एडवांटेजेस इतनी है कि अगर आपको एक कड़वा घूंट भरना भी पड़ता है तो आप भर लीजिए, कम से कम बच्चे का जो जीवन है सफल हो जाएगा। इतने पैसे आप पूरे साल के बचाएंगे, लाख रुपए आजकल एक नॉर्मल स्कूल ले लेते हैं एक साल के। तो मान लीजिए छठी से लेकर बारहवीं तक सात साल बच्चा पढ़ रहा है, तो आप सात लाख रुपए को अगर कंपाउंड इंटरेस्ट चक्रवर्ती ब्याज <laughs> के साथ करेंगे, वो बिल्कुल पंद्रह सोलह लाख हो जाता है सात साल के अंदर। तो बहुत बड़ा उसकी पूरी ग्रेजुएशन की जो अच्छे किसी कॉलेज में आप अफोर्ड कर पाएंगे, इतना बड़ा वो पैसा उसके पास आ जाएगा। <clears throat> वो कह रहा दूसरी बार नहीं दे सकते हैं आप, बिल्कुल देखेंगे। उसके बाद आधार कार्ड बता रहे हैं कि भाई आधार कार्ड आपका होना ज़रूरी है। इस पैराग्राफ में आधार की मैंडेटरी होना बताया। अब है मेन जो <clears throat> सबसे बड़ा कैच है, at least 75% of the seats, एक डिस्ट्रिक्ट में 75% सीट जो हैं वो ग्रामीण क्षेत्रों के लिए रिजर्व हैं और रिमेनिंग आर ओपन। ये नहीं कि बाकी 25% जो हैं वो शहरी क्षेत्र के लिए हैं, बाकी में भी अगर मेरिट वाले ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे आते हैं तो शहरी रहने वाले बच्चों की सीटें उतनी कम हो जाएंगी। तो जो ट्रांसफरेबल जॉब है, जिनके बच्चे थर्ड फोर्थ में किसी कारण से उस डिस्ट्रिक्ट में नहीं पढ़ रहे थे, वो सब अर्बन कैंडिडेट ही माने जाएंगे, ओपन वैकेंसी में कर सकते हैं, वो इस 75% रिजर्वेशन का लाभ नहीं उठा सकते। A candidate rural quota must have studied. अब रूरल कोटा में भी करने के लिए तीसरी चौथी पांचवी पूरा पूरा साल आपने जाना है गवर्नमेंट और गवर्नमेंट के जो एडेड या गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज स्कूल में। और candidate area in class fifth of the same district where admission start. वो कह रहे हैं तीसरी चौथी उसी डिस्ट्रिक्ट में कहीं रूरल एरिया में पढ़ रहा हो, लेकिन पांचवी क्लास जो है, अ, उसी डिस्ट्रिक्ट में होना चाहिए। वहां तो रूरल एरिया में कर रहा था, लेकिन यहाँ उसी डिस्ट्रिक्ट में पांचवी पढ़ा होना चाहिए। ये भी तीस, ये, ये भी समझने वाली बात है। Candidate studying under scheme of National Institute of Open Schooling, इनके लिए अलग कहानी है, इनको अभी हम एड्रेस नहीं कर रहे, लेकिन कई ओपन स्कूल में पढ़ रहे हैं उनके लिए अलग वो है, जिसको अभी हम करेंगे तो कंफ्यूज हो जाएंगे।
अर्बन कैंडिडेट्स, जो शहरी क्षेत्र वाले कैंडिडेट हुए study in school located in urban area even for a single day. अगर आपका बच्चा तीसरी में शहर में पढ़ रहा था और चौथी पांचवी उसने गाँव के स्कूल में पढ़ी, वो अर्बन कैंडिडेट माना जाएगा। तीसरी में गाँव में था, पांचवी में गाँव में, लेकिन चौथी बाहर से पढ़ी, वो अर्बन कैंडिडेट माना जाएगा। तो ये आपने ध्यान रखना है। तो अभी जो ग्रामीण क्षेत्र वाले भी हैं वो लाभ नहीं ले सकते, लेकिन आपका बच्चा पढ़ाई में बहुत अच्छा है, कम से कम पांचवी में तो आप उसको डाल दीजिए उसी डिस्ट्रिक्ट में जिसमें कि आप जिस जवाहर विद्यालय में एडमिशन ले सकते हो। उससे पहले मैंने क्या कहा था, आप लोग अपना अपना स्कूटी, कार, पैदल, साइकिल, <laughs> घोड़ा गाड़ी जो भी है वो लेके जाएं उस नवोदय विद्यालय में जहां बच्चे ने एडमिशन लेना है, वहां की हेल्प डेस्क में उनके टीचर से बात करें, उस विद्यालय का पूरा नक्शा देखें कैसे है, कैसे वहाँ बच्चों का मोराल लग रहा है, कैसे टीचर्स है, कैसा कंडक्ट है वहाँ के स्टाफ का। आपको बहुत सारी जानकारियाँ मिलेंगी। आप अपने दिल में यकीन कर लेंगे कि मुझे अपने बच्चे को यहाँ भेजना है कि नहीं भेजना है। अगर एक बार आपने पक्का कर लिया, फिर बच्चे को वहाँ ले जाओ, मोटिवेट करो कि भाई यहाँ पढ़ना है आपने, बहुत अच्छा उनका खाने का स्टैंडर्ड है, बहुत अच्छा हॉस्टल का स्टैंडर्ड है, बहुत अच्छे टीचर्स हैं, इतनी बढ़िया स्कीम है, तो उसका क्यों ना लाभ उठाया जाए। ट्रांसजेंडर कैंडिडेट कैंडिडेट्स के लिखा है, मैं नहीं पढ़ूंगा। रिजर्वेशन ऑफ सीट्स मैंने बता दिया है कैसे होगा। अब reservation of seats in favour of schedule caste and schedule tribes के लिए जो है पंद्रह परसेंट एस सी के लिए और seven seven point five percent S T के लिए। ये किसी भी कारण से नेशनल एवरेज के नीचे नहीं जाएगा। और टोटल जो नंबर ऑफ सीट्स हैं उसका पचास परसेंट से ज़्यादा नहीं हो सकता। सत्ताईस परसेंट रिजर्वेशन ओबीसी स्टूडेंट्स को मिलेगा as per central list. Over and above the reservation for S Cs and S Ts, the reservation OBC as per central list बारी बारी बता दिए। आप एक और ज्ञान <laughs> और ध्यान देने वाली बात है, एक तिहाई सीटें हर एक कैटेगरी में रिजर्व्ड हैं लड़कियों के लिए। तो जो कन्याओं के माता पिता हैं, बहुत अच्छी स्कीम है, आपकी बेटी पढ़ने में अच्छी अच्छी नहीं भी है तो उसको थोड़ा सा टाइट करें, बोलो बेटा पढ़ ले और तुम्हारा जीवन सफल हो जाएगा, पढ़ाई से लिबरेशन होगा। मैं जितनी बातें कर रहा हूँ क्योंकि हमारे माँ बाप ने हमें आप पढ़ाया समय पर, अच्छे स्कूल में पढ़ाया, अच्छे मतलब गवर्नमेंट स्कूल में पढ़े हम भी, और अच्छी स्कूलिंग का पूरी लाइफ में असर पड़ता है। आपको एक अच्छा नागरिक बनने में अच्छी स्कूलिंग मदद करती है, आपको एक बहुत अच्छा इंसान बनाती है, आपको देश के प्रति, समाज के प्रति जो आपके कर्तव्य हैं उनकी याद दिलाती है और वो काम करने के लिए प्रेरित करती है, जिससे मुझे मेरी स्कूलिंग ने ये वीडियो बनाने के लिए प्रेरित किया। Rural open seats are allocated block wise based on rural population. ये बहुत सारे जितने भी सरकारी डॉक्यूमेंट्स होंगे थोड़े से उनमें कॉम्प्लिकेशन होती है, लेकिन आपने ग्रामीण और शहरी वाले की जो एलिजिबिलिटी है वो देख लीजिए। तो उसके बाद बच्चे को बोलना भाई साहब आपने सौ में से सौ नंबर ही लाने हैं, नाइन्टी नाइन नंबर वाले का भी सिलेक्शन चांसेस <laughs> इसमें बड़े कम है। जो डॉक्यूमेंट्स है आपने सिलेक्शन के बाद करने हैं, date of birth, proof of eligibility as per conditions of NVS for candidate rural quota. आपको बताना है कि भाई साहब मेरा बच्चा रूरल स्कूल में ही पढ़ा है, तीसरी चौथी पांचवी, ये करना जरूरी है। रेजिडेंट सर्टिफिकेट ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज़ आपकी बनाती हैं, यहाँ पर आपने करना है। आधार कार्ड की कॉपी ऑफ द कैंडिडेट पक्का मैंडेटरी है। हेडमास्टर साहब का जो सर्टिफिकेट आपने साइन कराया था वो पक्का करेंगे। Medical fitness certificate. Undertaking of migration, ये है कि नौवीं में आपका बच्चा यहाँ से उत्तराखंड से केरला भेजा जाएगा, आप लिख के हाँ भाई मेरे बच्चे को केरला भेज दो, अगर ये नहीं देंगे तो आपके बच्चे को निकाल के बाहर फेंक दिया जाएगा। डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट, अगर आप डिसेबल्ड हैं, दिव्यांग हैं तो वो सर्टिफिकेट होगा। Community certificate S C S T जो भी एप्लीकेबल है, कैटेगरी सर्टिफिकेट ओबीसी का जिस प्रकार से अवेलेबल है, और टीसी चाहिए होगा जिस स्कूल में बच्चा पढ़ रहा है, लेकिन टीसी तब लेना है आपने <clears throat> जबकि बच्चा आपका, उसका सिलेक्शन कंफर्म हो जाता है। और वो कह रहा है respective JNV submitted after getting counter signature district education authority, आपको डीओ बीओ से साइन कराने पड़ते हैं इन सब कागजों पे। अब अबाउट द सिलेक्शन टेस्ट है, centre for examination, each candidate appear selection centre allotted to him as per वो एडमिट कार्ड में आएगा centre. No candidate is permitted to appear from any other centre, वो तो बिल्कुल ठीक है। No request for change of centre will be entertained, no candidate can appear in the selection test without proper admit card. Admit card इसी वेबसाइट पर आपको मिलेगा जिस पे आपने फॉर्म भरा है और बताया था through application portal. The candidate will be permitted to appear only on the production of इधर आधार कार्ड और गवर्नमेंट अप्रूव्ड, या आधार कार्ड भी लेके जाना है और पेरेंट्स का जो वो सर्टिफिकेट, दोनों में से एक डॉक्यूमेंट लगेगा। The photo of the admit card shall be match with the candidate की फोटो। तो <laughs> आपके बच्चे की प्लास्टिक सर्जरी मत करवा लीजिएगा, जो फोटो आधार कार्ड में है, जो आपके इस पे लगी है एप्लीकेशन फॉर्म पे, बच्चे की फोटो, मुन्ना भाई टाइप के लोग भी आजकल बहुत घूमते हैं हमारे देश में, कोई किसी का एग्जाम देने चला गया, ये सब कार्रवाई करने की जरूरत नहीं है। अब है एक और घुंडी, ये है एग्जाम की भाषा। तो अगर आप प्रोस्पेक्टस डाउनलोड करेंगे, अपनी स्टेट के हिसाब से इतनी भाषाओं में बच्चा एग्जाम दे सकता है। इंग्लिश मैंडेटरी नहीं है, जैसे यहां लिखा है अगर अंडमान निकोबार का है, इंग्लिश, हिंदी, तमिल, उर्दू, बंगाली, इतनी भाषाओं में यहाँ के रेसिडेंट्स हैं, आप फॉर्म भर सकते हैं। तो जो रीजनिंग का पेपर होगा, इंटेलिजेंस का, वो तो इंग्लिश में आएगा और इस भाषा में आएगा। गणित का पेपर दो भाषाओं में आएगा, और जो आपका लैंग्वेज का पेपर है वो जो भाषा आपने चुनी है जब फॉर्म भरते हैं तो उसी भाषा में पूछा जाएगा। <coughs> आंध्र प्रदेश का इतनी सारी भाषाएं दी हुई, आप देखेंगे तो बड़ा अच्छा लग रहा है, और मुझे जान के अच्छा लगा कि इतनी भाषाओं को हमारा स्कूल जो है स्कीम प्रमोट कर रहा है। अब ये टेस्ट लिखा है मेंटल एबिलिटी, ये है चालीस नंबर का, चालीस क्वेश्चंस आएंगे, पचास नंबर का है, साठ मिनट। अर्थमेटिक टेस्ट बीस क्वेश्चन आएंगे, पच्चीस मार्क्स का। लैंग्वेज टेस्ट, लैंग्वेज जो आपने सेलेक्ट करी है, कई लोगों को डाउट है हमारा बच्चा तो हिंदी मीडियम से पढ़ा है तो हिंदी में दे दो, कई हैं उर्दू में, उर्दू में दे दीजिए, बंगाली में बंगाली में, मराठी है मराठी में, तमिल, तेलुगु, सब भाषाएं हैं, वो सारी भाषाएं लिखी हुई हैं। दो घंटे का टेस्ट है, साढ़े ग्यारह से डेढ़ बजे तक।
अस्सी क्वेश्चन आएंगे, सौ नंबर का, दो घंटे में आपको पेपर समाप्त करना है। केवल छूट किसको दी गई है? केवल उन बच्चों को छूट मिलेगी। अ सिंगल टेस्ट बुकलेट दिया हुआ है, इसमें भी आपने एमसीक्यू वाले सारे आते हैं, वो भरना पड़ेगा। एडिशनल चालीस मिनट देंगे। जो दिव्यांग स्टूडेंट है, दिव्यांग सर्टिफिकेट के साथ आते हैं, उनको चालीस मिनट एडिशनल दिए जाएंगे। Method of recording answer, optical mark recognition OMR sheet आती है, वो बताएंगे किसी हमारे इस चैनल पे और वीडियो मिल जाएंगे आपको, उस पर आपने आंसर करना है। ब्लू और ब्लैक बॉल पेन, ये सब चीज़ें बाद की बात है, इस प्रकार से आंसर करना है। मेरा वीडियो देखेंगे, उसमें सारा कुछ दिया हुआ है। डेट नंबर है will be given for every correct answer one point two five, date नहीं one point two five, negative marking नहीं है तो बहुत ही अच्छा है। जो मेरे तरह जो तुक्का लगाते हैं उनके लिए भी खुशखबरी है कि इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है। इंस्ट्रक्शंस एंड एग्जाम्पल्स, अब यहाँ पर है इंस्ट्रक्शन दिया है पेपर की, नेचर ऑफ द टेस्ट, ये देख लीजिए, मेंटल एबिलिटी है तो बिल्कुल ही सिंपल है। ऑड मैन आउट ढूंढना है, ये ढूंढना है, ये ढूंढना है, ऐसे करके बड़ा, अगर आप इस प्रोस्पेक्टस को पढ़ेंगे आपका बहुत मोराल हाई हो जाएगा कि कर्नल अमरदीप आपका ये वीडियो देख के अब हम मोटिवेट हो गए। मैं चाहता हूं आप इसका फॉर्म भरें, अपने बच्चे को एग्जाम दिलाएं। बाद में कागजी कार्रवाई के बाद आप निकाल दिए जाएंगे, इन एलिजिबल हो जाएंगे। लेकिन मैंने क्या कहा है, हमारा बच्चा जितने भिन्न भिन्न प्रकार के एग्जाम देगा उसका उतना लाभ हो रहा है, उसको ये सब चीज़ें पढ़ने का मौका मिलेगा। और ये सारी नॉन वर्बल है, इसमें अक्षर उक्षर है ही नहीं है, बताना है कि यार ये कैस, कैसे करना है बस। तो इसका आंसर सी दिया, सारा पैटर्न दिया है, कुछ नहीं करना आपने। नवोदय विद्यालय की एक गाइड बुक ले लें और नवोदय के क्लास सिक्स के पूर्व जो प्रश्न पत्र है उनको ले लें, तो दो काम कर लीजिए, वह आपके बच्चे की तैयारी होगी। जो पांचवी का पढ़ रहा है बच्चा, पांचवी के लेवल के ही आपकी भाषा आएगी, उसी के हिसाब से गणित का पेपर सेट होगा, कोई ज़्यादा इसके अंदर कॉम्प्लिकेशन नहीं है। हमारे साथ जो सैनिक स्कूल और मिलिट्री स्कूल के बच्चे अभी तैयारी कर रहे हैं क्लास सिक्स की, उनको हम नवोदय के कम से कम चार पांच पेपर कराएंगे, उनको इस पेपर के, के बारे में बताएंगे। और शीघ्र ही हम नवोदय विद्यालय का कोर्स बना के कोई पाँच सात सौ रुपये का अपनी ऐप पे डाउनलोड कर देंगे। तो जो बच्चे नहीं अफोर्ड कर सकते ज़्यादा महंगे वाली ऑनलाइन कोचिंग, वो ऐप से कोर्स डाउनलोड करो, अपना कोर्स कर लीजिए। तो मैं चाहूँगा पेरेंट्स को, बहुत अच्छी स्कीम है, बहुत अच्छे ऑप्शन सरकार दे रही है, बिल्कुल फ्री में आपका रहना खाना, जो बहुत आर्थिक रूप से बहुत कमज़ोर जो वर्ग है वो कम से कम मानसिक रूप से टाइट हो जाओ, सख्त हो जाओ, अपने बच्चे को पढ़ाएं, उस पर इन्वेस्ट करें, ताकि बच्चा देश का एक अच्छा नागरिक बन के इन विद्यालयों में शिक्षा प्राप्त करे। That is all in this video. अगले वाले में पूरा फॉर्म भरने का भी बताऊंगा। अभी वो फॉर्म भरना हमने बहुत समय की बड़ी <laughs> मारा मारी रहती है, बहुत सारे सब क्वेश्चंस हैं जो मुझे पेरेंट्स ने लिख के दिए हैं व्हाट्सएप पे, उसका आंसर करूंगा। तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को <coughs> शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा व्यक्तियों के साथ, और स्वर्ग में जो आपकी सीट के लिए जो अपने जमा कर रहे हैं खाता, उसमें प्लस मार्क्स अर्न करें। और इस वीडियो को ध्यान से देखें, आपके बहुत सारे संशय होंगे, बहुत सारे आपकी प्रॉब्लम्स होंगी, उनको कमेंट सेक्शन में अवश्य लिखें। मैं चाहूँगा कि आप हमसे संपर्क स्थापित करें। आज दस जुलाई है, अभी एक महीने का समय है फॉर्म भरने का। आप इस समय को रेकी करें, उस नवोदय विद्यालय में जाएं। मेरे इसमें बहुत सारी कमियां रह गई होंगी, क्योंकि मैं तो ये पढ़ के ही बता सकता हूँ।
लेकिन कई लोग हैं नवोदय विद्यालय में पढ़े हैं। मैं चाहूँगा उनमें से छठी से लेकर बारहवीं तक कोई व्यक्ति पढ़ा है तो मेरे को व्हाट्सएप नंबर हमारा है वो इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आएगा। मेरा जो व्हाट्सएप नंबर है जिसमें मैं व्हाट्सएप मैसेज रिसीव करता हूँ, seven four one seven six five double six double three, सात चार एक सात छः पाँच छः छः तीन तीन, इस पर आप व्हाट्सएप करेंगे। ये भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा, तो आप पक्का व्हाट्सएप कीजिए, कॉल मत कीजिए। कॉल करते हैं वो उठाना नहीं, अभी भी कॉल्स आ रहे हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम करना चाहते हैं आपके लिए, लेकिन आपको भी हमें सहयोग देना होगा। तो इस वीडियो को पक्का शेयर करें, इसको सीरियसली लें, हमारे चैनल को पक्का सब्सक्राइब करें। बड़ा अच्छा लगता है जब आपसे हमारी बातचीत होती है। Thank you, bye bye and जय हिंद।